Hello student, welcome to Navankur Digi Lessons class. मैं हूं सीमा साद और आज आप हल करेंगे हमारे टॉपिक राज्य की सरकार के क्वेश्चन आंसर, यानी आज हम राज्य की सरकार टॉपिक के अभ्यास प्रश्न को हल करेंगे। तो आइए हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं सही विकल्प से। सही विकल्प का हमारा पहला क्वेश्चन इस प्रकार है, हमारे देश में वर्तमान राज्यों की संख्या कितनी है, यानी कि हमारे देश में वर्तमान में राज्यों की कुल संख्या बतानी है। तो इसके ऑप्शंस है आ उनतीस, बा सत्ताईस, सा पैंतीस, दा पच्चीस। तो स्टूडेंट्स इसमें जो सही आंसर है वो है आ उनतीस। तो इसमें जो आंसर है वो उनतीस है। अब हमारा सेकंड है, विधानसभा का कार्यकाल होता है, यानी विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का हो, होता है यह बताना है। इसके ऑप्शन है आ छः वर्ष, बा चार वर्ष, सा दस वर्ष, दा पाँच वर्ष। इसका सही आंसर दा ऑप्शन है पाँच वर्ष। तीसरा सही विकल्प का क्वेश्चन है, राज्य सूची में कुल विषय सम्मिलित हैं। तो राज्य सूची के विषयों की संख्या बतानी है। इसके ऑप्शन है आ संतानवे, बा बासठ, सा बयालीस, दा बाईस। तो इसका सही आंसर है बा ऑप्शन, बासठ विषय होते हैं राज्य सूची में। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है खालिस्तान का। खालिस्तान का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो इस प्रकार है, विधानसभा के सदस्य को खालिस्तान कहते हैं। तो विधानसभा के सदस्य को क्या कहते हैं ये बताना है। इसमें जो शब्द आएगा वह आएगा विधायक या विधानसभा सदस्य। आप इसमें विधायक भी भर सकते हैं या फिर विधायक विधानसभा सदस्य। तो दूसरा खालिस्तान है, विधानसभा की बैठकों की कार्यवाही का संचालन खालिस्तान द्वारा किया जाता है। इसमें शब्द आएगा विधानसभा अध्यक्ष। विधानसभा की बैठकों की कार्यवाही का संचालन विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। तीसरा खालिस्तान है, मध्य प्रदेश की विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या खालिस्तान है। तो मध्य प्रदेश की विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या दो सौ तीस है। तो इसमें दो सौ तीस शब्द आना है, यानी दो सौ तीस संख्या भराएगी। अब हमारा चौथा खालिस्तान है, विधानसभा सदस्य चुने जाने हेतु न्यूनतम आयु सीमा खालिस्तान वर्ष है। इसमें आना है पच्चीस वर्ष। विधानसभा सदस्य चुने जाने हेतु न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष है। विधायक बनने के लिए कम से कम पच्चीस वर्ष उम्र होना जरूरी है। अब हमारा जो अगला क्वेश्चन है वह लघुत्तरीय क्वेश्चन आंसर का है। क्वेश्चन है, विधानसभा द्वारा पारित प्रस्ताव कानून कब बन जाता है? आंसर है, राज्यपाल अथवा राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने के बाद विधानसभा द्वारा पारित प्रस्ताव कानून बन जाता है। यानी विधानसभा के द्वारा पारित प्रस्ताव या कानून बन जाता है राज्यपाल अथवा राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने के बाद। या तो उस पर राज्यपाल हस्ताक्षर करे, अगर राज्यपाल हस्ताक्षर नहीं करेगा तो फिर राष्ट्रपति हस्ताक्षर करे, तभी कानून बन सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में उल्लेखित विषय सूची के नाम बताइए। आंसर है, भारतीय संविधान में उल्लेखित निम्नलिखित सूचियाँ हैं। नंबर एक संघ सूची, नंबर दो राज्य सूची, नंबर तीन है समवर्ती सूची तथा चार, नंबर चार है इसका अपशिष्ट विषय सूची, यानी कि चौथे नंबर पर जो है वह जितने भी विषय रह जाते हैं उन्हें हम कहते हैं अपशिष्ट। तो बचे हुए विषयों की जो सूची है उसे अपशिष्ट विषय सूची। तो इस तरह भारतीय संविधान में उल्लेखित चार सूचियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दीर्घ का है, विधानसभा सदस्य बनने के लिए निर्धारित अर्हताएँ कौन कौन सी हैं? यानी विधायक, विधानसभा सदस्य या विधायक, या फिर उसी को हम एमएलए कहते हैं। तो विधानसभा सदस्य बनने के लिए निर्धारित अर्हताएँ निम्नलिखित हैं। नंबर एक, वह भारत का नागरिक हो, यानी जो व्यक्ति विधायक बनना चाहता है वह हमारे देश भारत का रहने वाला होना चाहिए। ये शर्त किसी भी पद पर रहने के लिए चाहिए कि व्यक्ति भारत का होना चाहिए। दूसरी जो योग्यता है वो इस प्रकार है कि वह 25 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, यानी जो विधायक बनना चाहता है उसकी उम्र कम से कम 25 साल होना चाहिए। तीसरी शर्त है वह दिवालिया अथवा पागल ना हो। तो जो व्यक्ति विधायक बनना चाहता है, एमएलए बनना चाहता है, उसे अपने व्यापार में घाटा ना हुआ। दिवालिया मीन्स होता है व्यापार में घाटा होना और घाटा इतना बड़ा होना कि उसकी सारी संपत्तियों को बेचकर भी वह अपना व्यापार का कर्ज यही नहीं चुका पाता, तब हम उसे कहते हैं कि दिवालिया होना। तो जो व्यक्ति विधायक बनना चाहता है वह दिवालिया अथवा पागल ना हो, यानी मेंटली रूप से सही होना चाहिए। अब हमारी आखिरी शर्त है कि वह भारत सरकार या राज्य किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ के पद पर ना हो, यानी कि जो व्यक्ति विधायक बनना चाहता है वह केंद्र सरकार में या राज्य सरकार में कोई भी सरकारी नौकरी नहीं करता हो। केंद्र सरकार या राज्य सरकार में लाभ के पद पर ना होने से तात्पर्य है कि वह राज्य की अथवा केंद्र की कोई सरकारी नौकरी ना करता हो। अगला क्वेश्चन है, विधानसभा के गठन की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए, यानी विधानसभा की जो प्रक्रिया है उसे बताना है। आंसर है, मध्य प्रदेश की विधानसभा हेतु 230 स्थान निर्धारित हैं, यानी मध्य प्रदेश की विधानसभा की कुल सीटें कितनी है? 230 है। एक व्यक्ति एक ही क्षेत्र का विधायक हो सकता है। उपरोक्त स्थानों के लिए भारत का चुनाव आयोग केंद्र व राज्य के परामर्श से एक अधिसूचना जारी करता है, जिसमें की तिथियाँ घोषित की जाती हैं। इन तिथियों में प्रत्याशियों द्वारा नामांकन फार्म भरे जाने, नाम वापस लिए जाने, मतदान एवं मतगणना की तिथि आम जनता को बताई जाती है। चुनावों का संचालन चुनाव आयोग की देखरेख में होता है। चुनाव आयोग द्वारा सभी चुने हुए विधायकों की सूची घोषित करने पर विधानसभा गठन की प्रक्रिया पूर्ण हो जाती है।
अगला क्वेश्चन है, विधानसभा के कार्य व शक्तियों को समझाइए। विधानसभा के दो कार्य हैं, नंबर एक है कानून बनाना तथा नंबर दो वित्तीय कार्य मीन्स बजट को स्वीकृति प्रदान करना, यानी बजट को अपनी स्वीकृति देना। तो पहला है कानून बनाना। विधानसभा को राज्य सूची में वर्णित सभी बासठ विषयों पर कानून, सभी बासठ विषयों पर राज्य की आवश्यकता के अनुसार कानून बनाने का अधिकार है। सरकार द्वारा सदन में विधेयक प्रस्तुत किया जाता है, जिस पर चर्चा होती है। विचार विनिमय विचार विनिमय के पश्चात सदन उस विधेयक को पारित करता है। सदन द्वारा पारित विधेयक को राज्यपाल की अनुमति हेतु भेजा जाता है। राज्यपाल आवश्यकता होने पर उसे राष्ट्रपति के पास भेज सकता है। राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल के हस्ताक्षर हो जाने के बाद विधेयक अधिनियम का रूप ले लेता है। यानी कोई भी कानून अगर राज्य सरकार बनाती है तो राज्यपाल के हस्ताक्षर होंगे और यदि केंद्र सरकार बनाती है तो राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होंगे। इन दोनों के हस्ताक्षर होने के बाद ही कानून बनता है, राज्य में राज्यपाल के और केंद्र में राष्ट्रपति के। नेक्स्ट है वित्तीय कार्य। वित्तीय वित्त मीन्स होता है पैसा। तो वित्तीय कार्य विधानसभा राज्य की वित्तीय व्यवस्था पर नियंत्रण रखती है। प्रतिवर्ष विधानसभा में वित्त मंत्री द्वारा राज्य का आय राज्य का आय व्यय विधेयक बजट प्रस्तुत होता है। विधानसभा द्वारा बजट पारित होने पर इसे राज्यपाल के हस्ताक्षर हेतु भेजा जाता है। राज्यपाल के हस्ताक्षर होने के बाद सभी वित्तीय कार्य संचालित होते हैं। इसके अतिरिक्त विधानसभा कार्य विभिन्न माध्यमों से जनहित के कार्यों, सरकारी योजनाओं, विभागीय कार्यवाहियों आदि के संबंध में जानकारियाँ प्राप्त करना। अब हम बात करेंगे विधानसभा की शक्तियों की। विधानसभा सर, विधानसभा सरकारी विभागों द्वारा किए गए कार्यों पर नियंत्रण रखती है। यह कार्य विधानसभा सदस्य विभिन्न प्रस्तावों के माध्यम से करते हैं। ऐसे प्रस्ताव काम रोको प्रस्ताव, ध्याना ध्यानाकर्षण, प्रश्न पूछना, बजट में कटौती प्रस्ताव आदि। गंभीर स्थिति उत्पन्न होने पर सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव भी पेश किया जा सकता है। Thanks for watching.